मैं in fact announce करने ही वाला था कि जो website है मुझे लगता है काफी लोगों ने देखी भी होगी क्योंकि मुझे लखना हो से काफी email जाते है website के बारे में website का नाम है www.miranis.com आप नोट कर लें क्योंकि कितने लोग जब google.com पे जाकर खुदाय सुखन, मीरणी, सरकार मीरणीस को उनके जो मरस्य ढूंटते हैं तो कितने लोग M-E-E-R-A-N-I-S टाइप करते हैं ताकि website के spelling में mistake ना है इसलिए आप नाम नोट कर लिए www.miranis.com और इस पर आपको इस वक्त अगर आज अकल भी जाए मरस्य और वेब्साइट देखें तो आपको इस पर इस वक्त 35 मरस्य मिलेंगे कुछ 25 सलाम हैं सरकार मीरणीस के सरकार मीरणीस के लिखेवे नोहे हैं जो मैंने जिन्दगी में पहली बार पढ़े और अगर और मैं ऐलान कर दूं कि मैंने 2007 में जब पहली बार लग्नों में पढ़ा था मरस्या तब मैंने ऐलान किया था कि मेरणी साब मैं वेबसाइट दूरांच यह वेबसाइट लांच जाएं और यहा सरकार मरणीस की वेबसाइट अवेलिबिल है और सरकार मीरनीस की भी तो जो किताबें नहीं खरीज सकते क्योंकि उनकी किताबें खरीदना मुश्किल है ज्यादा मिलती नहीं है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है बस इंटरनेट पर बैठें और उनके मरस्य फ्री डाउनलोड कर लें उसमें कोई कोस्ट नहीं है एक नारे सलवाद मैं चंद बंद पढ़ूंगा जो मैंने जंग औहद पर नजम की है इतना वक्त तो मेरे बाद नहीं है कि मैं मुकमल पढ़ सकूँ लेकिन जो मौदू है मेरा वाज का वो ये है कि जिस वक्त जंग औहद में सब रसुले खुदा को छोड़ कर भागे और रसुले खुदा दुश्मनों में घिर गए तो रसुले खुदा पर चारों तरफ से हमला हुआ था और पहलो में सिर्फ मौला अलिय अलियस्सलाम थे तो नजम मैंने ये किया ये बताया है कि मौला अलिय अलियस्सलाम किस सिम्त लड़ें किस से लड़ें अगर सामने वाले से लड़ते हैं तो पीछे वाला हमला करता है और अगर दाएं लड़ते हैं तो बाएं वाला हमला करेगा तो इस आलम में और इस सिच्वेशन में मौला अलियालियासलामे रसुलिया खुदा को कैसे बचाया यह जंग कुछ आसान जंग नहीं है दुनिया की तारीख में नायाब जंग है और क्योंकि इतना तबारा हो रहा था लहाज़ा लाजम है कि मैं शुरुआत भी तबारा से करूं दुश्मन ने किया फौज पे हमला जो अकब से पूरी तबच्छो मैं अपनी खुद की लिकी वी जंग पहली बार पढ़ रहा हूं मैं सरकार मीरी जी की तो हमेशा पढ़ता हूं बिलाल भाही खासकर आपकी तबच्छो क्योंकि मैं जो पढ़ रहा हूं उसमें आपका भी हाथ है क्योंकि मैं वच्छो मैं आपको सुनते आ रहा हूं इतना इंप्रेस रहा हूं हमेशा से दुश्मन ने किया फौज पे हमला जो अकब से ठहराना गया दश्टे बलाखेज में सब से दश्टे बलाखेज में सब से बचने के लिए मौत के अंद्वोह तब से भागे कई मौपेर के बचने के लिए मौत के अंद्वोह तब से भागे कई मूफेर के सुल्तान अरब से बुजदिल थे जो मैदान विगा छोड के भागे काफिर थे वो जो काबे से मूँ मोड के भागे बुजदिल थे जो मैदान विगा छोड के भागे काफिर थे वो जो काबे से मूँ मोड के भागे और तारीख में मिलता है पाँच या आट असाब थे रसुल खुदा के जो वफादार थे और जो मैदान में जमे रहे लेकिन क्योंके तीन हजार का लशकर तीन हजार से लड़ने की ताकत सब में नहीं होती ठहरे वही मैदा में जो असहाब जारी थे गाजी थे नमाजी थे गुनाहों से बरी थे ठहरे वही मैदा में जो असहाब जरी थे गाजी थे नमाजी थे गुनाहों से बरी थे जाहित थे मुजाहित थे अदम के सफरी थे जाहित थे मुजाहित थे अदम के सफरी थे ताहिर थे मुटाहिर थे चिराग सहरी थे कुर्बा हुए यू इश्ग शेहनशाह हुदा में कुर्बा हुए यू इश्क शेहन शाह हुदा में सर कट गए पर पाउ रहे राहे खुदा में सर कुर्बा हुए यू इश्क शेहन शाह हुदा में सर कट गए पर पाउ रहे राहे खुदा में बेजां हुए जब रन में वो अस्थाब दिलावर बेजां हुए जब रन में वो अस्हाब दिलावर आमाद पए गतल नबी हो गया लशकर खेंचे हुए तेगो तबरो नेज़ा खंजर घेरा बनाया एहमद मुखतार पे आकर हलके में फौज कीं के रसूल अजली थे हलके में फौज कीं के रसूल अजली थे और तेख का तोले हुए पहलू में अली थे हलके में फौज कीं के रसूल अजली थे और तेख का तोले हुए पहलू में अली थे बिलाल भाई खालिद ने कहा फोज-एसितम-गर्से के जाओ सुनते जाएं खालिद ने कहा फोज-एसितम-गर्से के जाओ खूं एहमद-'Mुखतार का रेती पे बहाओ क्या होगा अब अली से बढ़ो salud नखाओ सर जंग करो चाहो जो इनाम वो पाओ सर जंग करो चाहो जो ही नाम वो पाओ बचने का नभी के कोई चारा न मिलेगा मौका ये सुने रहा है दोबारा न मिलेगा गो खुद न बढ़ा रोब से हैदर के वो बुस दिल गो खुद न बढ़ा रोब से हैदर के वो बुस दिल लालच में आए सुनके ये तक्रीर वो जाहिल मकार की बातों ने बढ़ाया जो सब का दिल बस तूट पड़े अहमद मुक्ताव पे कातिल बस तूट पड़े अहमद मुक्तार पे कातिल थे मुस्ताइद अली मेद्रत देखें थे मुस्ताइद अली पकोई दम थमे रहे थमे रहे ये फ़ने सिपागरी है देखें पहली जुल्फकार की पहली जर्बत जर्बत अली थे मुस्ताइद अली पकोई दम थमे रहे तल्वार भी फरस के कदम भी जमे रहे जर्बत अली बिलाल भाई ये जो मैंने बंद लिखा इसके बाद जुल्फकार की जर्बत अली है और इसमे पूरा मजमे को मालम हो जाएगा कि कैसी जर्बत की मुला अली ने और कैसी जंग लड़ी है थे मुस्ताइद अली पकोई दम थमे रहे तल्वार भी फरस के कदम भी जमे रहे जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा देगे चार सिम से आ रहे है दुश्मन जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमे इस पे करार ने छोड़ा जब फासला दुश्मन से जब चार सिम से आ रहा है जब क्या करेंगे अली क्या करेंगे जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमेज पे करार ने छोड़ा इक हाथ जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमेज पे करार ने छोड़ा इक हाथ रास्त करके कलाई को जो मोड़ा जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमेज पे करार ने छोड़ा इक हाथ रास्त करके कलाई को जो मोड़ा गिर दे रसूल गश्त में फिर में लगा घोड़ा जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमेज पे कर्रार ने छोड़ा एक हाथ रास्ट करके कलाई को जो मोड़ा गिर्दे रसूल गश्ट में फिरने लगा घोड़ा आई जो ला फता की सदा चर्ख कोहन से सर एक के बाद एक किकट दे लगा जीते रहो जीते रहो जीते रहो क्या कहना जिन्दा बाज जिन्दा बाज जिन्दा बाज जब फासला दुश्मन से बहुत रह गया थोड़ा रहवार को महमेज पे करार ने छोड़ा एक हाथ रास्त करके कलाई को जो मोड़ा गिर्दे रसूल गष्ट में फिरने लगा घोडा आई जो ला फताओ की सदा चर्ख कोहन से सर एक के बाद एक कक्टने लगे तन से हर सिम्त से तूटे चले आते थे सितमगार नजा कोई ताने कोई तोले हुए तलवार हलका बना के तीर चलाते थे कमादार पर वहर-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e ती और क्या कमाल था ना वक्त तो क्या हवा का गुजरना मुहाल था एक नारे सल्वाद क्या हाथ था क्या तेखती हर सिम्त से तूटे चले आते थे सितमगार नैज़ा कोई ताने कोई तोले हुए तलवार हल्का बना के तीर चलाते थे कमादार पर वाहरे अली ये वली की वो कारजार क्या हाथ था क्या तेखती और क्या कमाल था ना वक्त तो क्या हवा का गुजरना मोहाल था आता था जो अंबोह से बढ़ कर कोई बदखो कर्थेते महाम्मद ये इशारा क्या अली? वो! आता था जो अम्बों से बढ़कर कोई बद्खो करते थे मुहम्मद ये इशारा कि अली वो वो सुनते ही बस घैज में जपता वो शेर जो एक बार में उस काफिर नारी को किया दो आता था जो अम्बों से बढ़कर कोई बद्खो करते थे मुहम्मद ये इशारा कि अली वो वो सुनते ही बस घैज में जपता वो शेर जो एक बार में उस काफिर नारी को किया दो चल कर खुदी अजल के शिकंजे में आ गया घुल्था शिकार शेर के पंजे में आ गया चल कर खुदी अजल के शिकंजे में आ गया घुल्था शिकार शेर के पंजे में आ गया चलती ती सरों पर नहीं तरफ देखें चलती थी सरों पर जो वो शम्शीर शरर बार सर अपने बचाने को दुपकते थे सितमगार सरों पे चल रही है चलती थी सरों पर जो वो शम्शीर शरर बार सर अपने बचाने को दुपकते थे सितमगार गर्दन की खबर लेते थे छूचू के वो हर बार एक नारे हैदरी आखरी आदमी तक दोनों हाथ बलंद करके नारे हैदरी चलती थी सरों पर जो शम्शीर शरर बार सर अपने बचाने को दुपकते थे सितमगार गर्दन की खबर लेते थे छूचू के वो हर बार किस जाहो अमाजब के यदुल्लाह करे वार किस जाहो अमा जब के यदुल्लाह करे वार वो लोग जो समझे थे के हम बच के हट गए पहुंचे सकर में जब तो ये जाना के कट गए नाले हैद्रे नाले सलवार चलती थी सरों पर जो वो शमशीर शरर बार सर अपने बचाने को दुपकते थे सितमगार गर्दन की खबर लेते थे छूचूचूके वो हर बार किस जा हो आमा जबके यदुल्लाह करे वार वो लोग जो समझेते के हम बच के हट गए पहुँचे सकर में जब तोई जाना के कैट गए चलने में वो तलवार नसीम सहरी है शिद्दत में है आतिश तो नजाकत में परी है शिद्दत में है आतिश तो नजाकत में परी है चलने में वो तलवार नसीम सहरी है शिद्दत में है आतिश तो नजाकत में परी है जर्बत में है यक्ता तो लगावट में खरी है आलम है महो में के अजब जल्वा गरी है ये दम ये खम ये मू ये जस ये कौन है किसकी आलम है महो में आलम है महो में के अजब जल्वा गरी है ये दम ये खम ये मू ये जस ये कौन है किसकी बजली को थी हैरत ये चका चौन है किसकी ये दम ये खम ये मू ये जस ये कौन है किसकी बिजली को दी हैरत ये चका चौन्द है किसकी उस तेख का फल उस तेख का फल नूर के सांचे में ढला है एक एक मिस्तरे पर आपकी तबज़ चाहूंगा उस तेख का फल फल उस तेख का फल नूर के सांचे में ढला है इस्लाम इसी फल के तबर रुक से फला है इस्लाम इसी फल के तबर रुक से फला है इस्लाम इसी फल के फल के फल के तबर रुक से फला है आसेब है ये इस से बचा कौन भला है फल फल इसलाम इसी फल के तबर्रुक से फला है आसेब है ये इस से बचा कौन फला है जिस पर ये गिरा तन से जुदा उसका गला है पुर जहर फल ऐसा के निहां फौत है जिसमे पुर जहर फल ऐसा के निहां फौत है जिसमे दुश्मन के लिए जायकतुल मौत है जिसमे चलती ती गर्दनों पे उधर जर्बत दौवार जर्बत का नाम चलती ती ती गर्दनों पे उधर जर्बत दौवार तन तन के हुनर अपने दिखाता थरा हवार पुरी तवज्जो चलती ती गर्दनों पे उधर जर्बते दवार तन तन के हुनर अपने दिखाता था राहवार यू गिर्दे नभी फिरता था असपे वफाशियार नुक्ते के गिर्द फिरता है जिस तरह से परकार जिस तरह से परकार चलती थी गर्दनों पे उधर जर्बते दवार तन-तन के हुनर अपने दिखाता था रहवार यूं गिर्दे नभी फिरता था इस पेवफाशियार नुक्ते के गिर्द फिरता है जिस तरह से परकार गशाता था लशकर का छलावे से उसी के गशाता भी चकर में था कावे से उसी के दो बंद और मैं जहमत अमाम करूंगा एक ये दो बंद सरकार मीर नीसके आपको सुनाने और वक बहुत काम है इसलिए सुनते जाहिए कट कट के गरा लशकर इबलीश जमीपर आपकी समातों के हवाले ये शेयर कर रहा हूँ आप तबर्रा पसंद है आप तबर्रा पसंद है कट कट के गिरा लशकर इबली जमी पर ग्यारा कही पंदरा कही पच्चीज जमी पर कट कट के गिरा लशकर इबली जमी पर ग्यारा कही पंदरा कही पच्चीज जमी पर एक वार में सर गिरते ते दस बीस जमी पर एक वार में एक वार में सर गिरते ते दस बीस जमी पर हर गाम तड़पते मिले चौबीस जमी पर कट कट के गिरा लशकरे इबलीज जमी पर कट कट के गिरा लशकरे इबलीज जमी पर 11 कहीं 15 कहीं 25 जमी पर एक वार में सर गिरते थे 10-20 जमी पर हर गाम तडबते मिले 24 जमी पर खुल्था के जूल-फकार के शोलों मे नार है खुल्था के जूल-फकार के शोलों मे नार है एक नारे सलवाद एक नारे हैदरी शुद्रिया कट कट के गिरा लशकर इबली समी पर ग्यारो कही पंदरो कही पच्चीज जमी पर एक वार में सर गिरते थे दस बीस जमी पर हर गाम तडबते मिले चो बीस जमी पर गुल्था के जुल्वकार के शॉलो में नार है बादो सरों पे तेग तबर्रा सवार है गुल्था के जिरा लशकर इबली जमी पर ग्यारा कहीं पंदरा कहीं पच्चीज जमी पर एक वार में सर गिरते ते दस बीस जमी पर हर गाम तडबते मिले चौबीस जमी पर गुल्था के जुल्वकार के शॉलो में नार है भागो सरों पे तेग तबर्रा सवार है भागो सरों पे तेग तबर्रा सवार है मखता मखता पढ़ने पेले आप आपसे दो बाते youth को नहीं पढ़ था-चे तो मैं जंगे हूद कभी नहीं लिक पाता इसका credit पुरा जाता है मिरे वाल्दे नो कैस, में हाथ है मिरी वालदा ने खुद मुझे बैट कर मीसहाब के मुरसे से कहा जब मुझे अर्दू पढ़ना नहीं आती थी, मैं हिंदी में लिख लिख कर सीखता था और फिर मैं धीरे धीरे खुद सीखता और मैंने काम करना शुरू किया और में मकताब पढ़ रहा हूँ और इसके बाद दो बंद पढ़ूँगा सरकार मीर निसके और जहमत तमाम है अर्दूर ये तालिब इसी दावे से खड़ा है अर्दूर ये तालिब देखे मैं आपको बता दूँ इसकी जो बैत है ये बैत मैंने सबसे पहले लिकी ये बί-बी ने मुझे आता कि अ ये ऐसे अशार लिखँं तो जहां से मैंने जंगे हो शुरू की मैं वहीं पे खत्म कर रहा हूँ हक का कि ये तालिब इसी दावे से खड़ा है हर मारकाई दी में कदम किसका गड़ा है हर मारकाई दी में कदम किसका गड़ा है खेत ऐसा जमाने में बढ़े गाना बढ़ा है खेता ऐसा जमाने में बढ़ेगा ना बढ़ा है इस शान से आलम में बहला कान लड़ा है ना जान की परवा थी ना मरने का खाफ था ये जंग थी या काबा इमा का तौफ था ना जान की परवा थी ना मरने का खाफ था ये जंग थी या काबा इमा का तौफ था एक बंद इमाम हुसेन लड़ा की शान में सरकार मीर नीस का अगर जो छोड़े बच्चे बैठे हैं वो भी थोड़ा सुनें और इंटरेस्ट लें सरकार मीर नीस को पढ़ने में तो एक बंद सरकार मीर नीस के जो हज़त अबास अलब रज़ाज में अगर आप रज़ास के तीन-चार बंद सुनना चाते हैं तो मैं आपको हज़त अबास अलब रज़ास के तीन-चार बंद सुना सकता हूँ जो सरकार मीरनीस के लिखे हुए सुनिये दो तीन पन सुनांगो ज्यादे नहीं अज़त अबास मकतल में आते हैं और पूरी मकतल के सामने मैं शुरुआत से नहीं पढ़ ला हूँ मैं तर्मियान से पढ़ ला हूँ कहते हैं कि खुर्शीद को महताजिय जर्रा नहीं जर्रा खुर्शीद को महताजिय जर्रा आपके मिज़ाज के ये बंद है खुर्शीद को महताजिय जर्रा नहीं जर्रा दीदार सदा करते हैं काफिर पितबरा एपने साथ से कह रहे हैं खुर्शीत को माता जिये जर्रा नहीं जर्रा दीनदार सदा करते हैं काफिर पे तबर्रा जालिम तेरे हाकिम को एक कि बात का गर्रा जालिम तेरे हाकिम को एक कि बात का गर्रा इसलाम से आरी है तो इमा से मुअर्रा कारूं का खजाना हो तो इज्जत नहीं मिलती कारूं का खजाना हो तो इज्जत नहीं मिलती दौलत से कमीने को शराफत नहीं मिलती नाले है दे कारूं का खजाना हो तो इज्जत नहीं मिलती दौलत से कमीने को शराफत नहीं मिलती हूरो मलको खुल्दो इरम कौसरो तूबा पर सुनिए आप सुनिए क्या लिख दिया सरकार मीरनीस ने अपने रजज़ में हूरो मलको खुल्दो इरम कौसरो तूबा संगो शज़रो कोहो बरो गौहरो दरिया संगो शज़रो कोहो बरो गौहरो दरिया खुर्शीदो नुजूमो कमरो गुमद खिजरा खुर्शीदो नुजूमो कमरो गुमद खिजरा और रूमो रहो मिस्रो नजव यसरी बबता इतने नाम लेकर कहना क्या जा रहे है पूछे जो कोई कौन इमा में अजली है सब देंगे गवाही के हुसाइन इपने अली है पिर जाइमत होगी हजराद ये मेजी रिजवी साब के जो फर्जन इतने अच्छे अंदाज में आपको शायरी करके दिखा रहे हैं कि मेरा दिल नहीं माना और मैं यहां गया मैं गुजारिश करूँगा रिजवी साब से के अपने बेटे के करीब आ जाए और मैं एक शेर सुनाता हूँ तश्रीफ लाएं मदे अले बेट में शायरी कोल लोग करते हैं आप समात फर्माएं मैं एक शेर रिजवी साब की नजर करना चाहता हूँ के दिल पाग नसब पाग हदफ पाग जबापाग दिल पाग नसब पाग हदफ पाग जबापाग इतने सिफात हो तो कोई शायरी करे मदे अले बेट में दिल पाग नसब पाग हदफ पाग जबापाग इतने सिफात हो तो कोई शायरी करे वाके अंडिजी साब ने अपने बेटों को इस तरह से पर्वाइन चड़ाया कि मीर अनीस के वो अशार और पूरी मीर अनीस की जिंदगी जैसे जैसे मीर अनीस के अशार होते हैं ऐसा लगता है कि जैसे सामने बयान हो रहे हैं इनके बेटे के अंदर वोई फन है मैं आप हज़राद से सभी से ये गुजारिश करता हूँ कि आप हज़ाद में दूआ करता हूँ आप आमीन कहना कि खुदा वंदे आलम इस बच्चे को इस जवान को सेहत के साथ तूले उम्रता फरमाए और इनकी तूफिकात में इजाफा फरमाए इनके वालदें की तमाम नेग मुरादे वरला एक नारे सल्वात पूछे जो कोई कौन इमाम अजली है सब तेंगे गवाही के हुसाइन इबन अली है बिछ्डे थे पैंबर से कभी हजरत जाफर हमजा कभी दुश्मन की तरफ मिल गए जाकर हैदर को कभी छोड़ गए मालक आश्टर मशहूर है जंग जमलो खंदको खैबार मशहूर है जंगे जमलो खंदको खैबार हैदर थे जो सब फोज के आगे थे उहद में हैदर थे जो सब फोज के आगे थे उहद में ना मर्द थे वो लोग जब भागे थे हैदर थे जो सब फोज के आगे थे उहद में ना मर्द थे वो लोग जो भागे थे उहद में और आखरी बंद सुन लीजे मैं तो खेर जमीने सुखन पर खड़ा हूँ शुद्रिया अपर थे जाए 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 एक नारा है हेदरी जाए हेदर थे जो सब फोज के आगे थे उहद में ना मर्द थे वो लोग जो भागे थे उहद में आखरी बंद और फिर बेताब भाई हैं और आप सब जमीने सुखन पे रहते हैं सुखन पे रहने वाले हैं मैं आप से क्या बत हूँ खुदा है सुखन मीरे नीज की बाते हैं लेकिन एक नारे सलवात मौमनी ने लखनों और अहले लखनों की खिद्मत में इस बात की वज़ाद कर रहा हूँ कि जनाम मौम्मद मेंडी साहब के इखतियाराद बहुत ज्यादा हैं जो मैं जानता हूँ लहाद आप इन से वादा लें कि इसी शहर लगनों में मीर अनीस के नाम का एक बेहतरीन समिनार करेंगे इंशाला आप आके वादा करें माशाला बड़े अख्तियारा थे इनकी इतनी हैसियत है कि मीर अनीस के नाम का एक मारकतलारा समिनार कर सकते हैं इन्शाला उसमें मौलानों की सरप्रस्थी में होगा और आप जादाद देए कि मीर साहब का पूरी कोवम पे हक था है और रहेगा हम लोग को मालू ही नहीं कि मीर साहब क्या है वो तो बच्चे नहीं जब शुरू किया तो पता चला इन्हें ख़दाना है इन्शाला वादा है करेंगे शादा ताप कैसे मीर अनीस और मिर्जदा दवीर को इन्शाला सेमिनार होगा और आखरी बंद जो लोग सरकार मीर अनीस के मरस्य पढ़ते हैं वो जानते हैं के करबला के बारे में जिक्र उन्होंने इतने नाम इतने लकाद दिये किताब तो मैं लिख रहा हूँ 1000 टाइडल्स आफ इमाम हुसाइन from the poetry of Miranis 1600 नाम हैं इमाम हुसाइन आफ इस वक्त मेरे पास लेकिं बेरहाल ये काम है और ये बताना चाहता था कि मरसियों में आपको क्योंकि आशूर पे और कर्बला पे लिखते थे सरकार Miranis इमाम जमाना अलिएसलाम का जिक्र आपको बहुत ज्यादा नहीं मिलेगा इमाम जमाना अलिएसलाम का बहुत जगा पर जिक्र नहीं आएगा ये जो बंद मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ इसमें इमाम जमाना अलिएसलाम का जिक्र है और जो चार-पांच मेरे पसंदीदा बंद है सरकार मीर अनीस के मेरे पसंदीदा बंद उन में से एक ये बंद है जो जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं थोड़ासा ये मसाइब की तरफ जा रहा है लेकिन मैं सुनाओंगा आपको क्यूंके मुझे हیرت है किस मकाम पर इमाम जमान अले दिवार का जिक्र किया है सरकार मीर नीस ने एकदम इमाम हुसेयन आले भाटते बताते बाटते और मसाइब पर आते आते एकदम से हमारे जिन्दाप इमाम का जिक्र और असर का हंगाम है حکمِ خدا آ چکا ہے عرشتے کہ اے حسین تلوار میان میں رکھ اور امام حسین علیہ وسلم کی ذولفقار سے گفتگو لکھئے کیونکہ ذولفقار بھی امام حسین سے گفتگو کرتی تھی ذول جنہ امام حسین سے گفتگو کرتی تھی یہ امام حسین کی وہ ساتھی ہیں جو آخر وقت تک ان کے ساتھ تھے اور انہوں نے امام کا دل بہلایا ہے لیکن اب کیونکہ ذولفقار میان میں جا رہی ہے تو ذولفقار کی تسلی کا क्या करीना है जुल्फिकार की भी तो तसली का कोई करीना होगा ये सरकार मीर अनीस ने अपनी मरसिय में नजग गया है कहकर ये सुखन म्यान कहकर ये सुखन म्यान में की शाहन तल्वार तल्वार को जुल्फिकार को म्यान में रखिया कहकर ये सुखन म्यान में की शाहनित तल्वार और रोरो के बोसे लिए कबजे के कई बार और रोरो के बोसे लिए कबजे के कई बार फरमाया बसाद दर्द के ऐ हम्दम उ घंखार ले होता है रुखसत पिसरे हैदर कर्रार ले होता है रुखसत पिसरे हैदर कर्रार और इस पैत पर आपको दाद देनी है कि किस मकाम पर किसका खिक्र किया है और इमाम हुसेियन की तस्तली का करीना बायान कर रहे हैं के जन्नत को चले तश्न दहन हम तो जहां से अब महदी एहादी तुझे खैंचेंगे मयां से जन्नत को चले तशन दहन हम तो जहां से अब महदी अहादी तुझे खेंचेंगे मयां से